अस्ताम निकों मैं आपका उस बब्दुला होरी और आज मैं आपको बेस्ट वाले कैमरा फून्स बताने वाला हूँ अब ये बेस्ट कैमरा फून की वीडियो मैंने बहुत टाइम पहले अपडेट की थी क्योंकि उस टाइम पे कुछ मेज़ रहा था आज के हलात में मिल कुछ नहीं रहा बट मैं बना वीडियो इसलिए रहा हूँ बहुत जारे कमेंट्स आते हैं भाई अगर कोई 20-25 आरपे कभी मेरे से फून पूछ रहा है वो साथ में मैंचन कर देता है अच्छे कैमरा वाला फून बताना तो खैर मैं बेस्ट पॉसिबल कोशिश करूँगा कि आज आपको जो अच्छे वाले कैमरा फून्स है वो सुझेस्ट करूँ कोई भी कैटिगरी से हूँ मैं आपको बता दू बाकी चोईस आपकी है उस पर अब देखो जो हला चल रहे है ना ब्रैंड्स का डिजाइन पी फोकस है उसके लावा वो फोकस नहीं कर रहे है बैक पे कैमरा के बड़े-बड़े मड्यूल्स बनाई जा रहे हैं बट क्वालिटी पी कोई फोकस नहीं है अगर आप 25, 30, 35,000 अरपे की रेंज में सोच रहे ह तो आपको नहीं मिलेगा चाहिए आप बॉकस पैक फोन देख लो चाहिए आप किट फोन देख लो किट फोन जो मिल जाते हैं लाइक पिक्सल 3 एकसली इस तरह के बहुत पुराने हो चुकिया है उनमें बहुत सारे रोले हैं तो इसलिए मैं वो रिकमेंड नी करता है तो मि 38 का मेन है मैक्रो सेंसर भी लगाव है अल्टरावाइट सेंसर भी लगाव है काफी डिसेंट फोटोग्राफी पैसो के हिसाब से आपको प्रवाइड कर देगा और यह सिंगल सिंफोन होता है जो मतलब इसके कॉन्स में डालो या जो भी वाटैवर रिव्यू देखोगो तो आपको क्लियर हो जाएगा फ्रंट सेलफी डबल एस की 16 प्लास 8 मेगर पिक्सल की तो डिसेंट काइंड ओफ सेलफी भी आपको मिल जाती है वीडियो ग्राफी भी डिसेंट प्रवाइड कर देता है मतलब सारे कैमरा सेंपल्स यहां पे भी दिखा दूँगा वहां पे आप को पता है कि कैमरा प्रोसेसिंग जो ना इनकी वो बड़ी लेवल की होती है सेंसर बेशक 12 मेगा पिक्सल कहीं लगाया हो इन्होंने तो पिक्सल 4 XL को मैंने रिव्यू किया था क्या कमाल की फोटोग्राफी है इसकी और स्पैचली बैक साइड से जो 16 मेगा पिक्सल का टेली बोत है इसमें अगर लेना है पिक्सल 4 XL तो आप इसको नॉन पीटी में कंसिडर करो साथ में कुछ सेकंड फून लेलो सस्ते वाला सिम वगारा को यूज करने के लिए क्योंकि यही स्लूशन रह गया अब उसके इलावा आप थोड़ा सा बजेट कूपर लेके जाते हो तो यहाँ पे आपको पिक्सल का ओफिशल पीटी वाला फून मिल सकता है वह है Pixel 4a 5G अब इसमें एक शिंगल शिम वाला वीरियंट भी आता है और इसमें डुल सिम ओफिशल वाला वीरियंट भी मिल जाता है और जो सिंगल सिम वाला हो 55,000 पे के नीचे और जो डुल सिम वला ह वो 60,000 पे के नीचे नीचे आपको मिलेगा depending on condition, availability यह सारे factors होते हैं but cameras के लिए level की devices हैं यह और cameras बहुत अच्छे capture करता है आपको अच्छी photography करनी हो आपको विडियोग्राफी करनी हो मतलब अच्छी stable और detailed videos ग्राफी मतलब यह provide करते हैं cameras complete review मेरा available आपको अपर यहाँ पे हर चीज तो मैंने बता सकता है links उसके description में है वो आप देख ले ना pixel 4A 5G camera की category में recommended है और 60,000 के नीचे आपको LG V60 एक option मिलती है आप उसकी तरब भी देख सकते हो imported kit phone है official PTA approved में यह मिल जाता है कोई 55-60 के दरब में depending on condition availability mostly तो यह phone मैं gamers को recommend करता हूँ क्योंके इसमें powerful hardware snapdragon 865 का जो तगड़ी gaming तगड़ी performance आपको मिलती है but इसमें camera hardware भी solid है back पर जो 64MP का main sensor है साथ में 13MP का ultrawide है back पर OIS का sport भी है इसकी जो photography है वो काफी decent है review में मैंने हर चीज मेंचन कियो detail sample में videography है back side से 8K तक जाती है maximum 4K 60 पर इसका भी sport है अच्छी detail वाली stable videography भी आप इसके back camera से कर सकते हो front जो है 10MP का है वो मुझे इतना solid नहीं लगा उसके light controller न वो चीज़े हिला देता है वीडियोग्राफी में photography में kind of decent capture कर लेता है दो options आ रही है वाँ पर भी 4K 60 पर फ्रन्ट का साइड के उपर videography तो हाँ camera के लिए देख रहे हुँ न इतने पैसो में एक super device है बट check करके अच्छी condition वाला buy कर लेना उसके इलावा Xperia 5 Mark 2 है यह Sony का phone है इसको भी मैंने review किया था यह भी under 60,000 आपको में जाता है अच्छी condition वाला हाँ यह metal और glass का बनावा phone है mostly गर्मियों में लोग complain करते हैं गरम बहुत ज्यादा हो रहा है तो भाई गरम होते हैं environment इस तरह का बट हाँ कि अभी तो सर्दियां वर्दियां चल रही है थोड़ी सी तो यह है कि camera इसके तगड़ी है 12-12 Megapixel के 3 sensor है एक telephoto sensor भी है optical image stabilization भी है back side के उपर होई है ऐसे तो videography भी काफ़ी अच्छी निकाल लेता है stable निकाल लेता है और photography में जो telephoto से zoom लेके आता है वो भी काफ़ी अच्छा लेके आता है portraits में edge direction बहुत अच्छा है light control सम्टाइम थोड़ा बहुत उपर नीचे कर जाता है front plate में के pixel की जो selfie है kind of decent ही उसको मैं rate करूँगा बाकी review में आप देख सकते है उसको और ये भी phone जो एने Xperia 5 Mark 2 ये official PTA वाला मिल जाता है इसका भी tax cam आता है और बाकी अगर आपके पास manual skill है इसके लिए अंदर manual camera apps आती है cinema pro या photo pro type की app है अगर आपके अंदर skill है manual photography या वीडियोग्राफी की तो आप बहुत अच्छी details निकाल सकते है इसके camera से देखो एक और phone जो 60,000 की range में ही मैं recommend करना चाहूँगा oneplus का phone है 70 बहुत अच्छा है gamers भी लेते हैं उसको और camera lovers भी लेते हैं क्योंकि मैंने review किया है मैंने उसके camera का potential चेक किया है photography में बहुत अच्छे camera हैं और even video graphie में भी 4K 60 app तक यह options हैं जो दूर दूर तक box pack phones में से होके नहीं गुजरती आज कल के जो हलाद चल रहे हैं तो अगर आपको camera अच्छे चाहिए न तो यही वो devices हैं जो आप consider कर सकते हैं मतलब आगे मैं और बता रहा हूँ अभी जाना कहीं पे न oneplus 70 55-60 की category में अच्छी condition वाला मिल सकता है चाहिए आप gaming कर लो चाहिए आप उसके ओपर camera यूज़ कर लो अच्छे हैं दोना और एक box पर फोन रिसेंटली लॉँच हुआ है 60,000 पी की रेंज में इंफनिक 030 4G मैंने का उसके बारे भी mention कर दूँ थोड़ा था काफी दोस्त कह रहे है तो उसके camera को देखो curve display लेके आता है बड़ा सोना चुन्नू मुन्नू सा फोन है तो भाई अभी तो वो black market में बेच रहा है इंफनिक्स अभी इन्होंने supply उस हिसाब से दी नहीं है demand की hype create कर दी है वो 60 वाला फोन कोई 65 में बेच रहा है कोई 70 में बेच रहा है 8 से तो तगड़ा ही होगा बट खैर अगेन वही चीज है मैंने उसको टेस्ट नहीं किया हुआ तो मैंने 8 को टेस्ट किया हुआ है कैमरास में बहुत सॉलिड लगा मुझे इसकी चाहिए फोटोग्राफी हो चाहिए इसकी वीडियोग्राफी हो बैक पर जो में सैंसर है 48 मेंगर पिक्सल का वीडियोज भी काफी स्टेबल और अच्छी क्वालिटी में निकालता है पोटेट्स भी बहुत अच्छे कैप्चर करता है अजिड डिडेक्शन मतलब ओवराल जो कैमरा परफॉर्मनस है बहुत बेहतरीन है इसकी और ये 70-75,000 पे के दरमयान आपको जो डूल सिम ग्लोबल वाला वेरियंट है वो मिल जाएगा उस ही को कंसिडर करना इसमें जो सिंगल सिम वाले आते है मैंने रिव्यू किया था मेरा एक्सपिरियंस उसके साथ अच्छा नहीं था बट ये जो डूल सिम ग्लोबल वाले है इसको मैंने एक्सपिरियंस किया है काफी मतलब बैटर एक्सपिरियंस है इसके उपर तो प्राइस थोड़ा सा डिफर कर सकती है उपर नीचे बट ये ही प्राइस रहेंज है अच्छे कैमरास है देख सकते हैं इसके तरफ बाकि देखो वन प्लस के फोन्स में आजकल ग्रीन जो लाइन है न डिस्प्ले के उपर है उसका काफी इस्यूस रिपोर्ट हो रहे है पाकिस्तान से भी कुछ जो मुसली इंडिया में थे पाकिस्तान से भी कुछ यूसर्स ने रिपोर्ट किया कि यार ये मतलब बैठे बैठे ही आगया न अपडेट किया फून को और ना ये चक्कर है बट वो फिर जाहरे किस्मत पिड़्पैंट करता है majority of users को नहीं आया कुछ को आया उनकी फिर किस बद माड़ी होगी उनको आगया तो ये चीज़े बस mind में रखते हुए बाय करना अगर खुदाना खासा green line आ गई तो panel का ही खर्चा उसके उपर और काफी comments नीचे जो आने वाले हैं oneplus 9 series कहां पर आपको क्यों नहीं आपने suggest की again भाई वोई चीज़ है मैं without review किये किसी चीज़ को endorse नहीं कर सकता और no doubt उनकी cameras भी अच्छे होंगे जब oneplus 8 recommend कर रहा हूँ तो nine में जाहरा कुछ चीज़े उपर नीचे होंगी तो चीज़े ठीक हैं जल्दी review करूँगा सारे verdict उस review में provide करूँगा तो अगर आपने Apple का स्वाद लेना है मतलब आपने अगर iPhone देख रहे हो कोई अच्छी वीडियोग्राफी फोटोग्राफी में तो मेरी ये वीडियो मोसली 75,000 पे के आसपास है मतलब असी तक भी चला जाता है आपकी bargaining script band करता है 70,000 पे तक आपको JV वाला में जगा है non-PTA में लेना है तो JV वाला लिया करो पैसे बचाया करो क्योंके कौन सा प्रूफ करवाना आपने तो हाँ, cameras उसके अच्छे हैं चाहिए आप photography में देखो चाहिए आप video graphic के अंदर देखो अच्छी stabilization भी देता है front जो उसका camera है मतलब आप vlogging के लिए यूज करना चाहरे हो अच्छी photography, product photography कुछ भी करना आप उसको camera के लिए still consider कर सकते हो iPhone 11 को और 70-75 की range में Motorola का एक phone आता है Edge वाला, Moto Edge Plus है बड़ा famous phone है gamers भी लेते है snapdragon 865 का hardware उसका camera set भी बहुत अच्छा है 108 megapixel का main sensor है OIS का भी sport है decent photography है इसकी back side के उपर अच्छी photos लेता है मैंने इसको review किया वा सारे samples उसके अंदर है उसके लाबा वीडियोग्राफी पे आते हो तो 6K की maximum recording भी करता है but हाँ kind of decent performance है उसकी photos और वीडियोज के अंदर बाकी review में आप details देख सकते हो ये भी 70-75 में official PTA मिल जाता है और recommended phone है अब देखो बहुत unfortunate है कि मैं best camera phone की video बना रहा हूँ locally जो हमारे brand चल रहे है जो dubba back phones बना रहे है उनका कोई भी phone मेरी list में मतलब fall नहीं किया कि मैं ऐसा phone हो जिसको मैं camera के लिए recommend करूँ हाँ कुछ used phone है past में आते थे अच्छे phones आते थे यही brands बनाते थे Samsung Lexi A52s है यह मैं recommend करना चाहूँगा ideal price range है इसके लिए 60-50,000 पे अच्छी condition में find कर लेना चाहे local market में या OLX पे OLX पे ले रहे हो तो थोड़ा ध्यान से लेना fraud भी बहुत चलता है advanced payment नहीं देनी मोके पे जाकर अच्छे से चेक करके फिर payment करो उसको तो A52s cameras के लिए बहुत अच्छा है overall phones भी बहुत अच्छा है review देखना है तो review available है वो आप देख सकते हैं इसके उपर और दूसरा जो phone है वो Realme का है Realme 9 Pro Plus आज के टाइम पे Realme फूल सहस्ते नशे में चल रहा है बट ये इनका used phone है आपको ideal price range बता देता हूँ इसकी तक्रीबन 60-70,000 पे के दिरम्यान आपको अच्छी condition वाला अगर मिलता है तो आप इसको consider कर सकते हो cameras के लिए अच्छे है बट Realme की जो थोड़ी सी camera algorithm से है जो camera processing है वो थोड़ी boosted colors वाली होती है लेगिन Realme जो users है वो इसके साथ मतलब सही है easy है आप देख सकते हो cameras photography के लिए अच्छे है videography के लिए भी Realme 9 Pro Plus के अच्छे है तीसरा जो phone है वो Redmi का phone है Redmi Note 10 Pro मैं suggest करना चाहूंगा तकरीबन 45-50,000 पे के दिरम्यान आपको अच्छी condition वाला अगर मिलता है तो इसको consider कर सकते हो आप देखो Redmi Note 12 4G जो आजकल के time पे डबा पैक चल रहा है वो 90,000 पे की range पे चल रहा है और सेम वो ही feature है जो Redmi Note 10 Pro में है 19-20 बस difference है उसके अंदर charging लेके थोड़ा वो तूपर नीचे बट अगर आपको Redmi Note 10 Pro आप find कर लेतों न तो पैसों के हिसाब से आपको अच्छे cameras एक अच्छा experience प्रोवाइड करेगा तो ये थे overall वो वाले best camera phones जो up to 70-75,000 पी के range तक आप consider कर सकते हो kit phones में आपको options बताई है आपको मैंने local वाले use phones आपको बताई है unfortunately box pack phones जो है वो कोई भी qualify नहीं कर सका है मेरी list में यूँके मेरा जो criteria वो बड़ा fair रहता है बड़ा honest किसम का रहता है और अच्छे काम करेंगे box pack phones तो definite ये भी मेरी list के अंदर आएंगे I hope के वीडियो आपको helpful लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share, subscribe करके जाना मैं में विलकाँ अगली वीडियो में थैंक्स फोर वाचिंग, I love this